दोस्तों, हमें स्कूल और कॉलेज में यह तो सिखाया जाता है कि हमें अच्छे मार्क्स लाने हैं, अच्छे से पढ़ाई करनी है। हमें भारी भारी कॉन्सेप्ट तो सिखाए जाते हैं और मुश्किल से मुश्किल सब्जेक्ट भी पढ़ाए जाते हैं, बट जो चीज हमें नहीं सिखाई जाती वो है फाइनेंशियल नॉलेज। हमें स्कूल में कभी भी यह नहीं सिखाया जाता कि हमें किस तरह अपने पैसे को मैनेज करना है और किस तरह हम अच्छा पैसा कमाकर अमीर बन सकते हैं। और इसी कारण लोग अपनी पूरी लाइफ में पैसों को लेकर स्ट्रगल करते रहते हैं, क्योंकि उन्हें किसी ने बताया ही नहीं है कि पैसों के साथ किस तरह बिहेव करना है और किस तरह हम पैसों से पैसा बनाकर अमीर बन सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में CARY SIEGEL के द्वारा लिखी गई amazing book why didn't they teach me in the school से पैसों के कुछ ऐसे लेसन्स बताने वाला हूं जो हमें ना तो किसी ने बताए हैं और ना ही हमें किसी स्कूल और कॉलेज में पढ़ाया जाता है। और इन लेसन्स का इस्तेमाल करके आप करोड़ों रुपए कमा सकते हो। और मैं वादा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपकी जो फाइनेंशियल नॉलेज है वो बहुत ही ज्यादा इंप्रूव होने वाली है। So let's begin. Lesson number 1, marry the financially right person. Author बोलते हैं कि इस लाइन का मतलब यह नहीं है कि हमें उस इंसान से शादी करनी है जो अमीर हो, नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ ऑथर के कहने का मतलब यह है कि हमें उस व्यक्ति से शादी करनी चाहिए जिसकी फाइनेंशियल हैबिट्स अच्छी हो। ऑथर बोलते हैं कि हम जब डेट करते हैं तो हम उस व्यक्ति को इम्प्रेस करने के लिए महंगे महंगे गिफ्ट देते हैं, बड़े बड़े रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं। तो ऑथर बोलते हैं कि अगर आप ये सब एक्सपेंसिव चीजें अभी अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो आप शादी के बाद भी अफोर्ड नहीं कर पाओगे, और केवल उस वक्त उन्हें इम्प्रेस करने के लिए इतनी एक्सपेंसिव चीजों पर खर्चा करना समझदारी नहीं है। आपको आपके पार्टनर को आप फाइनेंशियली जैसे हो वैसा ही शो करना है, क्योंकि अगर आप अपनी शादी से पहले अपनी फाइनेंशियल हैबिट्स को अपने पार्टनर के लिए चेंज करते हो तो शादी के बाद जब वो सारे कमिटमेंट नहीं कर पाओगे और उन्हें जब आप एक्सपेंसिव गिफ्ट नहीं दे पाओगे या महंगे रेस्टोरेंट में खाना नहीं खिला पाओगे तो फिर आगे जाकर आपकी मैरिज में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इसलिए हमें शादी से पहले ही अपने पार्टनर के बारे में सारी जानकारी लेनी है कि उनकी पैसों को लेकर फिलोसॉफी क्या है, क्या वो पैसों को अच्छे से सेव करते हैं, क्या उनके ऊपर कोई लोन है, उनकी सैलरी क्या है, क्या वो शादी के बाद भी खुद पैसा कमाना चाहते हैं या फिर नहीं, और वो अपने पैसों को कहाँ कहाँ पर खर्च करते हैं। ये सारी चीजें आपको पार्टनर से पूछनी है। हाँ, बट ये सब पूछना इतना आसान नहीं होगा। बट ऑथर बोलते हैं कि अगर आप किसी के साथ अपनी पूरी लाइफ बिताने जा रहे हो तो आपको उनके बारे में ये सारी बातें पता होनी चाहिए। Lesson number 2, always live below your means. हम सब जानते हैं कि वॉरेन बफेट की नेटवर्थ बिलियंस में है, बट वो आज भी उसी पुराने घर में रहते हैं जो उन्होंने 1958 में लिया था। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए क्योंकि वो शो ऑफ करने में बिलीव नहीं करते हैं। वो चाहे तो करोड़ों अरबों रुपए खर्च करके अपने लिए एक आलीशान घर ले सकते हैं, बट वो हमेशा उन्हीं चीजों पर खर्च करते हैं जिसमें उन्हें लगता है कि एक्चुअल में उन्हें पैसा खर्च करना चाहिए। इसलिए ऑथर हमें भी बोलते हैं कि always live below your means. अब इसका मतलब यह नहीं है कि हमें कंजूस बन जाना है और अपनी लाइफ को एंजॉय करना बंद कर देना है, बिल्कुल नहीं। बट हमें कभी भी शो ऑफ करने के लिए पैसा खर्च नहीं करना है और केवल जरूरतों की चीजों पर ही स्पेंड करना है। और जब आप ऐसा करते हो तो आप अपने काफी सारे पैसे सेव कर सकते हो जो आगे जाकर आपको एक मिलेनियर बना सकते हैं। Lesson number 3, Short term goals versus long term goals. Author हमें बोलते हैं कि अगर आप एक मिलीनियर बनना चाहते हो तो यह एक लॉन्ग टर्म गोल है, ना कि short term goal. But in long term goal को अचीव करने के लिए आपको शॉर्ट टर्म गोल्स पर फोकस करना होगा। अब सबसे बड़ी लोगों के साथ प्रॉब्लम ये होती है कि वो लोग लॉन्ग टर्म गोल तो सेट कर लेते हैं, बट वो काफी अनरियलिस्टिक होते हैं। लोग बोल तो देते हैं कि हमें अगले तीन चार सालों में मिलीनियर बन के दिखाना है, बट उन्हें पता नहीं होता है कि आखिर क्या चीजें की जाए कि वो मिलीनियर बन पाएंगे। इसलिए ऑथर बोलते हैं कि अगर आप करोड़ों कमाना चाहते हो तो सबसे पहले हजार रुपए कमाना स्टार्ट करो, लाख रुपए कमाना स्टार्ट करो, उसके बाद ही आप करोड़ों में पहुंच पाओगे। आपको पांच साल के टारगेट को सबसे पहले अपने एक साल के टारगेट में और उसे एक महीने के टारगेट में डिवाइड करना है। आपको सबसे पहले यह सोचना है कि इस महीने में कितना अर्न कर सकता हूँ, किस तरह मैं अपनी इनकम को बढ़ा सकता हूँ। जैसे आपको शॉर्ट टर्म गोल्स हो सकता है कि मुझे अगले तीन महीनों में मेरे बैंक अकाउंट में एक लाख रुपए चाहिए, मुझे अगले तीन महीनों में एक टीवी चाहिए, या फिर आपके लॉन्ग टर्म गोल्स कुछ ऐसे हो सकते हैं कि मुझे अगले तीन सालों में अपने ऊपर जितने भी लोन है उन्हें खत्म करना है, या फिर मुझे अगले पांच सालों में एक कार चाहिए। तो इस तरह के आपको लॉन्ग टर्म गोल्स हो सकते हैं और ये रियलिस्टिक होने चाहिए। हमें हवा में बातें नहीं करनी है, क्योंकि जब आप कोई ऐसा गोल सेट कर लेते हो जो रियल में होना पॉसिबल ही नहीं होता है, तो आप हार मानकर इन गोल्स के बारे में सोचना ही बंद कर दोगे। इसलिए हमें सबसे पहले छोटे छोटे गोल्स को पूरा करना है, देन आगे बढ़ते जाना है। Lesson number four, spend just one hour each week learning about personal finance. दोस्तों, पैसा कमाना और उसे मैनेज करना हर कोई चाहता है और उसके लिए ऑथर हमें सजेस्ट करते हैं कि हमें रोजाना कम से कम एक घंटा personal finance पर देना चाहिए, जिससे कि हम अपनी फाइनेंशियल नॉलेज को इम्प्रूव कर सकें। और जब आप एक बार डेली एक घंटा personal finance को देने लग जाओगे तो I am sure आप एक घंटे से ज्यादा ही दोगे, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि फाइनेंशियल नॉलेज की कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में। और अपनी नॉलेज को बढ़ाने का सबसे बेस्ट तरीका है बुक्स, क्योंकि बुक्स से अच्छी नॉलेज आपको कहीं और मिल ही नहीं सकती है और आपको कम से कम रोज एक घंटा बुक्स को देना ही चाहिए। बट हो सकता है कि आपको बुक्स रीड करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती हो, जो मैक्सिमम लोगों को होती है। तो उसके लिए जो सबसे बेस्ट चीज है कि आप ऑडियो बुक सुन सकते हैं। और ऑडियो बुक सुनने का सबसे बेस्ट फायदा यह है कि आप कहीं भी फ्री बैठे हो, कहीं पर भी वॉक कर रहे हो, इवन एक्सरसाइज कर रहे हो, तो आप ऑडियो बुक का फायदा उठा सकते हो। और ये वाली book why they didn't teach me in the school फिलहाल मैं ऑडियो वर्जन में सुन रहा हूँ KuKuFm के प्लेटफॉर्म से, और ये इंडिया का लीडिंग ऑडियो पॉडकास्टिंग प्लेटफॉर्म है, जहां पर 1000 आवर्स से भी ज्यादा का कंटेंट अवेलेबल है। इसमें आपको हर तरह की ऑडियो बुक मिल जाएगी और सबसे अच्छी बात यह है कि आप किसी भी भाषा में ऑडियो बुक सुन सकते हैं। यहाँ पर आपको हर जोनर की बुक्स जैसे self help books, non fiction books हो या फिर money और finance से रिलेटेड बुक्स, आप बड़े आराम से इन सारी बुक्स को हिंदी में सुन सकते हैं। इस ऐप में आपको rich dad poor dad, the psychology of money and the intelligent investor, इन सब बुक्स की समरी आपको ऑडियो फॉर्मेट में मिल जाएगी। और हम सबको पता है कि बुक्स के बेनिफिट क्या-क्या होते हैं और इन्हें पढ़कर हम कितना ग्रो कर सकते हैं। तो इस बार KuKuFm पर एक ऑफर चल रहा है कि आपको 50% ऑफ मिलेगा, लेकिन सिर्फ पहले 250 सब्सक्राइबर को। आप में से पहले 250 लोग जो कूपन कोड BBM50 का इस्तेमाल करेंगे। और 50 परसेंट ऑफ का मतलब है कि आपके एक साल की कॉस्ट थ्री नाइनटी नाइन रुपीज की बजाय केवल वन नाइनटी नाइन रुपी ही पड़ेगी। तो इस ऐप का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर इसे यूज कर सकते हैं। अब आता है लेसन नंबर फाइव, सेव और invest fifty percent of your increased income. ये काफी सिंपल बट पावरफुल लेसन है। इसमें ऑथर बोलते हैं कि अगर आप financial freedom अचीव करना चाहते हो तो आपको आपकी इनकम को तो इंक्रीज करना ही है, बट आपको अपनी लाइफस्टाइल को इंक्रीज नहीं करना है। बट अब ज्यादातर लोगों की प्रॉब्लम ये होती है कि उनकी इनकम जैसे जैसे इंक्रीज होती रहती है उसी तरह उनके खर्चे भी बढ़ते चले जाते हैं। जहां पहले उनकी इनकम बीस हजार रूपए थी तो पंद्रह हजार का मोबाइल यूज करते थे, लेकिन जब उनकी इनकम चालीस हजार हो जाती है तो वो भी चालीस हजार का मोबाइल यूज करने लग जाते हैं। और जिससे होता यह है कि उनके पास जो सेविंग्स होनी थी वो कुछ भी नहीं हो पाती है। और ऑथर बोलते हैं कि जो लोग अमीर होते हैं वो अपनी इनकम को तो बढ़ाते जाते हैं, बट वो अपने खर्चों को कंट्रोल करके रखते हैं, जिससे कि उनकी वेल्थ बढ़ती चली जाती है और वो और भी अमीर होते चले जाते हैं। अब इस पॉइंट में ऑथर हमें बताते हैं कि मान लो जैसे अभी आपकी सैलरी बीस हजार है और नेक्स्ट मंथ से आपकी सैलरी इंक्रीज हो जाती है और आपकी सैलरी तीस हजार हो जाती है, तब आपको जितनी भी आपकी सैलरी इंक्रीज हुई है उसका फिफ्टी परसेंट आपको इन्वेस्ट करते जाना है। जैसे कि आपकी सैलरी बीस हजार से तीस हजार हो गई है, मतलब कि दस हजार रुपए इंक्रीज हो चुके हैं, तो उसमें से आपको फिफ्टी परसेंट यानी कि दस हजार का फिफ्टी परसेंट जो होता है पांच हजार रुपए, उसे कहीं पर इन्वेस्ट करते जाना है और केवल पांच हजार ही स्पेंड करने हैं। और आपको बस यही सोचना है कि आपकी सैलरी केवल पांच हजार रुपए ही बढ़ी है, क्योंकि आप पहले भी तो बीस हजार में अपना खर्चा चला रहे थे, अब आप तीस हजार में नहीं बल्कि पच्चीस हजार में आप अपना खर्चा चलाओगे, जिससे कि आप बचे हुए पांच हजार को कहीं पर इन्वेस्ट करके अपनी वेल्थ को और भी बढ़ा सकते हो। Lesson number six, develop a written budget and evaluate it every single month. Author बोलते हैं कि हमें एक रिटर्न बजट बनाना चाहिए और उसे हर महीने इवेल्युएट करना चाहिए। इसके लिए ऑथर हमें एक मेथड का यूज करने को बोलते हैं जिसे उन्होंने डी टी ए मेथड बोलते हैं। D for develop, T for track and A for analyse. Develop में आपको एक तरफ अपने साल की पूरी इनकम को उसे लिखना है और दूसरी तरफ आपके साल के जितने भी खर्चे होने वाले हैं उन्हें लिखना है। इनकम वाले कॉलम में आप साल में जितना कमाते हो, जैसे आपकी सैलरी हो सकती है, उस साल में आपको अगर कोई बोनस मिलता है तो वो लिखना है, और आपने कहीं पर अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है उससे जितना प्रॉफिट आपको मिलने वाला है वो सब आप इनकम वाले कॉलम में लिख सकते हो। और वो जितना भी साल की आपकी इनकम हो रही होगी उसे बारह से डिवाइड कर लो, जिससे कि आपको महीने की एवरेज इनकम पता चल जाएगी। और दूसरी तरफ आपको अपने साल के पूरे एक्सपेंसेस लिखने हैं, जैसे आपके घर के लाइट पानी पर कितना खर्चा होने वाला है, आपके साल में फूड पर कितना खर्चा होने वाला है और ट्रेवल में आप कितना खर्चा करने वाले हो। तो ये सब आप एक्सपेंसेस वाली साइड में लिख सकते हो और उसको भी आपको ट्वेल्व से डिवाइड कर देना है, जिससे कि आपका महीने का एवरेज खर्चा पता चल जाएगा। अब आपको यहाँ पर कंपेयर करके देखना है कि क्या ज्यादा आ रहा है, आपके महीने की इनकम ज्यादा है या फिर आपके महीने का खर्चा। अगर आपके महीने की इनकम आपके एक्सपेंसेस से ज्यादा है तो काफी अच्छा है, और अगर आपकी इनकम आपके एक्सपेंसेस से कम है तो आप ट्रबल में हो, आपको आपके खर्चे कम करने होंगे, नहीं तो आप कुछ भी सेव नहीं कर पाओगे। और जब आप ये डेवलप कर लोगे कि आपकी इनकम और एक्सपेंसेस कितने हैं। उसके बाद आपको ट्रैक करना है कि कहाँ से हमारी इनकम कितनी हो रही है और कहाँ पर हम खर्चा कर रहे हैं, उस पर नजर रखना बहुत ही जरूरी है। फिर आएगा थर्ड स्टेप एनालाइज। और जब आप सब कुछ ट्रैक करने लग जाओगे तब आपको असलियत पता चलेगी कि आपकी एक्चुअल में कहाँ से इनकम हो रही है और आप कहाँ कहाँ पर स्पेंड कर रहे हो। इसके बाद आप अपनी गलतियों को सुधार पाओगे कि कहाँ कहाँ पर आप बिना मतलब का खर्चा कर रहे थे और अब आप उन्हें कैसे सुधार सकते हो। इस तरह आप अपने काफी पैसे सेव कर लोगे। Lesson number seven, don't try to keep up with Jones, they are going bankrupt. यहाँ पर ऑथर हमें दूसरे की लाइफ की तरह जीने से मना कर रहे हैं। ऑथर बोलते हैं कि मान लो कि आपके पड़ोसी ने एक बीएमडब्ल्यू ले ली है तो उसकी खुशी की बजाय आप अपने आप को बुरा फील करवाने लग जाते हो। आपको लगता है कि आप फेलियर हो और आप अपने पड़ोसी से कंपटीशन करने के चक्कर में उससे भी महँगी कार खरीद लोगे और उससे होगा क्या, क्योंकि आप उतनी महँगी कार तो अफोर्ड नहीं कर सकते हो, बट पड़ोसी से आगे निकलने के चक्कर में आप बर्बाद हो जाओगे। इसलिए ऑथर बोलते हैं कि आपको आपकी लाइफ में हमेशा ऐसे लोग मिलेंगे जो आपसे बेहतर लाइफस्टाइल जीते हैं और हमें उनके लिए खुश होना चाहिए, ना कि उनसे जेलस होना है। और आपको उन लोगों को एडमायर करना है और एक फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबल इंसान की तरह बिहेव करना है, नहीं तो आपको बर्बाद होने से कोई भी नहीं बचा सकता है। इसलिए आपको अपने आप को दूसरों से कंपेयर करना बंद कर देना चाहिए। Lesson number eight, purchase last year's model on high ticket items. अब यहाँ पर ऑथर का हाई टिकट आइटम से मतलब है कार, टीवी, मोबाइल आदि चीजों से। ये चीजें हर साल इतनी चेंज नहीं होती हैं, जबकि इनमें छोटे मोटे चेंजेस के बाद कंपनियां इन्हें नए मॉडल के रूप में लॉन्च कर देती हैं। हर साल आप देखते होंगे कि एक नया आईफोन लॉन्च हो जाता है और लोग लाइन लगाकर उसे खरीदने के लिए तैयार हो जाते हैं, क्योंकि हर कोई लेटेस्ट आइटम खरीदना चाहता है। जबकि ऑथर का मानना है कि आपको एक या दो साल पुराने प्रोडक्ट खरीदने चाहिए, क्योंकि वो आपको काफी सस्ते में मिल जाते हैं। क्योंकि जब भी आप कोई लेटेस्ट मॉडल देखते हो तो वो पुराने मॉडल से कुछ ही परसेंटेज बेटर होता है, बाकी सारे फीचर्स उसके पुराने मॉडल जैसे ही होते हैं। बट हम लोग अपने दोस्तों रिश्तेदारों को दिखाने के चक्कर में लेटेस्ट मॉडल खरीद लेते हैं, बट ऑथर के अकॉर्डिंग एक दो साल पुराने मॉडल खरीदने से हम अपने काफी पैसे बचा सकते हैं। इसलिए हमें और अच्छे से अपनी फाइनेंशियल डिसीजन लेने चाहिए। Lesson number nine, spend now to save later. यह भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन है। इसमें ऑथर हमें बोलते हैं कि हमें कुछ चीजों पर अभी से स्पेंड कर देना चाहिए जिससे कि हमें बाद में ज्यादा पैसे खर्च ना करने पड़े। जैसे हो सकता है कि आपकी कार की जो सर्विस है वो बाकी चल रही हो और आप उसे टालते जा रहे होंगे और सोचते होंगे कि अभी ठीक ठाक ही तो चल रही है, कार चलने दो। बट इससे होगा ये कि जहां अभी आपकी कार की सर्विस बहुत कम पैसों में हो जाती है, बट बाद में शायद उसमें कोई मेजर प्रॉब्लम आ जाए और आपको ज्यादा पैसे पे करने पड़ जाएंगे। बट हम जितना अफोर्ड कर सकते हैं हमें उतना ही स्पेंड करना है। ऐसा नहीं कि हम अभी खर्चा कर देते हैं उसके चक्कर में आप यूजलेस चीजें खरीद ले आओ, ऐसा नहीं। जो चीजें आपको फ्यूचर में बड़ा खर्चा करवा सकती हैं उन पर आज ही खर्च कर देना चाहिए बजाय कि वेट करने के। Lesson number ten, get rich slowly. Author बोलते हैं कि यह फैक्ट है कि जो 99% मिलेनियर है वो एकदम से मिलेनियर नहीं बने हैं, बल्कि उन्हें टाइम लगा है। उसी तरह आप रातों रात तो करोड़पति नहीं बन सकते हो, आपको पेशेंस रखना है, क्योंकि जो रातों रात अमीर बनते हैं, जैसे कोई लॉटरी में पैसे जीत जाता है, इनमें से मैक्सिमम लोग वापस से अपनी सारी वेल्थ गवा बैठते हैं, क्योंकि वो इस वेल्थ को सस्टेन नहीं कर पाते हैं। इसलिए जो मैक्सिमम लोग हैं उन्होंने जीरो से ही स्टार्ट किया था और धीरे धीरे उनकी इनकम बढ़ने लगी और वो अपने पैसों को सेव और इन्वेस्ट करने लगे। देन आज वो एक मिलेनियर और बिलियनियर बने हैं। तो ऑथर भी हमें बोलते हैं कि हमें पेशेंस रखना है और पैसों को लेकर सही डिसीजन लेने हैं, उन्हें सही जगह पर इन्वेस्ट करना है और अपनी फाइनेंशियल नॉलेज को बढ़ाते जाना है, जिससे कि आप जीरो से स्टार्ट करके करोड़पति बन सकते हो। तो दोस्तों ये थे 10 अमेजिंग लेसन इस बुक से, जिन्हें फॉलो करके आप भी अपने गोल को अचीव कर सकते हो। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। और अगर आप इसी तरह के वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक या बुक पर वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।